कि ओसन्य पैप कि तो न डाना येंग ग vine फैषला लेना है और फैसला लेने के लिए म दूसरों के संदर्व में बहुत है सले ले तक पुल ले तो यह मत पने वह पेन ले तो इससे शादी मत कर्या उटसे कर ले तूंवा जाब मत कर में कर ले यह कॉर्स मत कर पर खुद के बारे में हम फैसले नहीं ले पाते हैं, और छोटे-छोटे फैसलों का बड़ा जादू है, आपने ताली बजीत मेरा मुड़ बन गया है, मैं आपने एक शेर सुनाता हूँ, तो ऐसा कुछ मैंने सुना था, कि हो ध्यान से सुनियेगा, आपके जिन्दे की बदल सकता, किस्मत में लिखे फैसले, यह बात सचे हम कहते हैं, भाग्य की बात है, भाग में होगा तो मिलेगा, नहीं तो कहां तो मिलेगा, तो किस्मत में लिखे फैसले, कोई भी बदल सकता, पर मैं कहता हूँ, एक फैसला तो लीजिए, शायद किस्मत बदल जा, और फैसला क आज मैं मैं टोड इंदगी बर याद रखेगे यालद राव उस शाम को एक छोटी बात चोटा सा निर्णा लियाता है और आज मैं एक छोटा सा निर्णा मुझे एक और कहानी याद आ गई वो शो एक अच्छी कहानी कह रहे थे कहते रहे हमेशा मुझे बड़ी पसंद रही हो कहानी हुआ है जो करूंगा आपके साथ वह आदोतों पर क्रांग चुटी आथते होती तो क्या होता है कि एक बहुत छोटी सी चीज जो जैसे आप आज से कोई चीज करना शुरू की तो आपको पता ही निशागा अगर आप लगाता रहे एक मिनिट उस चीज को करते रहेंगे तो प अगर आप ने पचीस-पचीस बार यकेज एक लिए इसे चाल रही है एक दुटी चल रही है चल रहे है अनक चल रहा है और अब मुंबई पहुचना है और आपने क्या कि आपके सांध मजार की कि आप हर आप बार बाशी चौक जाता है जोड़ से आवाज करो दो तो आपन तो यह प्लेन बंबई नी दिल ले उत्र है। सचे की नहीं। इतना सा फरक एक इंच का फरक इतने किनोटरस का फरक कर सकता है क्योंकि हैंडल घूम गया है हैंडल घूमा तो सारी कानी बदल गए। एक छोटी सी आदत आपके जिन्दकी को बर्बाद कर सकती है और एक छोटी सी आदत आपके जिन्दकी को आबाद कर सकती है